Hello my dear friend, how are you? I hope you all will be fine. Pk25ng के YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत। चलिए आज हम बात करेंगे संविधान की प्रस्तावना के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। संविधान की प्रस्तावना, Preamble ऑफ constitution. संविधान की प्रस्तावना को आज हम दो बड़े मामलों मामले जो कि सुप्रीम कोर्ट में आए और उनका निर्णय क्या रहा, इससे हमें पता चलता है कि संविधान की प्रस्तावना क्या है और कैसे। प्रथम बात करें हम तो वो है बेरुबारी बाद 1960 का मामला है, जिसमें राष्ट्रपति ने सुप्रीम कोर्ट से सलाह ली थी और बेरुबारी बाद में सर्वप्रथम सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। ठीक तेरह साल बाद यानी कि 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर केशवानंद भारती वर्सेस केरल राज्य के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपना निर्णय बदला और इस निर्णय में केशवानंद भारती वर्सेस केरल राज्य के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, और यह भारत के राजनीतिक और संवैधानिक न्याय इतिहास का सबसे बड़ा मामला माना जाता है, क्योंकि इस मामले में तेरह न्यायाधीशों की पीठ सुनवाई के लिए एक साथ बैठी थी, जिसकी अध्यक्ष ए के जस्टिस कर रहे थे। इस बात में स्पष्ट कहा गया कि प्रस्तावना संविधान का भाग है। प्रस्तावना से भी उसी तरह संशोधन किया जा सकता है जिस तरह संविधान के अन्य भागों में संविधान संशोधन किया जा सकता है। A S R Mumbai versus union union of India उन्नीस सौ चौरानवे। इस मामले में यह मामला कर्नाटक के सीएम और उनकी सरकार के बर्खास्त कर दिया गया था। वहां के राज्यपाल द्वारा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत संवैधानिक संकट की बात कहते हुए वहां राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। इस मामले में संविधान ने कहा प्रस्तावना संविधान कोर्ट ने कहा प्रस्तावना क्या है? यह वह दस्तावेज है जिसमें तीन बातें स्पष्ट होती हैं: संविधान का उद्देश्य, संविधान के नियम और कानून लागू होने की तिथि। भारतीय संविधान का स्रोत क्या है? हम भारत के लोग, यह शब्द प्रस्तावना में उल्लेखित है। इसका मतलब है संविधान का स्रोत जनता है और दूसरा मतलब है जनता सुप्रीम है। लोकतंत्रात्मक लोकतंत्रात्मक प्राकृतिक संविधान के प्रस्तावना में उल्लेखित है। अब्राहम लिंकन ने हमें इसे जनता का शासन, जनता के द्वारा और जनता के लिए बताया था।
लोकतंत्र को हम दो प्रमुख भागों में बांट सकते हैं। पहला लोक प्रत्यक्ष लोकतंत्र और दूसरा अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। चलिए एक एक करके दोनों को समझते हैं ये है क्या। सबसे पहले बात करते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र की। प्रत्यक्ष लोकतंत्र की बात करें, इसका, इसमें शासन जनता के द्वारा की जाती है। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, इसमें जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों द्वारा शासन की जाती है। भारत में लोकतंत्र है, लेकिन भारत में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है। गणतंत्र शब्द का उल्लेख भी प्रस्तावना को देखने से ही पता चलता है। धर्मनिरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष मतलब सभी धर्म को समान बढ़ावा देना, किसी एक धर्म को नहीं, और यह शब्द भी भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित है। समाजवादी विश्व की भी शासन व्यवस्था दो मुख्य आधार पर टिकी है, पूंजीवाद एवं समाजवाद। समाजवाद का मतलब निजी संपत्ति का अस्तित्व ना होना, जहां सारी संपत्ति पर सरकार का अधिकार होता है। इस प्रकार की व्यवस्था को हम समाजवादी व्यवस्था कह सकते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब हमने एलपीजी लिबरल लिबरलाइजेशन एवं ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण जैसी बातों को अपनाया, तब यह बात समाजवाद प्रासंगिक हो गई। उद्देश्य जहाँ संविधान की प्रस्तावना की की बात होती है, वहीं प्रस्तावना है। यहाँ हमारा तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बारह अनुसूचियाँ व भाग शामिल हैं। भारत का संविधान लिखित संविधान है। यहाँ पर तीन चीज़ों को स्थापित यहाँ पर तीन चीज़ों को स्थापित करने का प्रमाण मिलता है। न्याय स्थापित करना, न्याय सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय एवं राजनीतिक न्याय। दूसरा, स्वतंत्र स्थापित करना, समानता स्थापित करना। DPSP direct principle of the state policy के अंतर्गत अनुच्छेद 38 में सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय का उल्लेख है। आर्टिकल 19 मौलिक अधिकारों के बारे में बताता है। प्रस्तावना में विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना जैसे स्वतंत्र प्रस्तावना में उल्लेखित हैं। अवसर की समानता, अवसर की समानता इसका मतलब और इसका उल्लेख आर्टिकल सोलहवा प्रस्तावना में भी देखने को मिलता है। स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, यह शब्द फ्रांस से लिए गए हैं। यह फ्रांस की क्रांति के नारे हैं। इसका उल्लेख भी प्रस्तावना को देखने में मिलता है। मौलिक कर्तव्य अनुच्छेद पंद्रह एक चार में है। संविधान के, के लागू होने की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के तारीख भी प्रस्तावना में उल्लेखित है। एडेप्ट या अधिकृत अधिनियम करना मतलब लागू करना। आपसे हमको मैं अपना सभी उल्लेख संविधान के प्रस्तावना में है। प्रस्तावना में भारत शब्द का उल्लेख दो बार किया गया है।
बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर अनेक संशोधन हुए, लेकिन प्रस्तावना में अब तक एक ही बार संशोधन हुआ और वह बयालीसवां संविधान संशोधन में देखने को मिलता है। में पता चलता है पंथ निरपेक्ष समाजवाद, अखंडता, यह तीनों शब्द जोड़े गए हैं। बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में का महत्व ठाकुर दास भार्गव के अनुसार हमारे प्रस्तावना संविधान का आत्मा कहा जाता है। संविधान का सबसे महत्वपूर्ण भाग प्रस्तावना है, संविधान का आभूषण। के एम मुंशी यह प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, सदस्य थे। इन्होंने प्रस्तावना को लेकर कहा, प्रस्तावना संविधान की जन्म कुंडली है। प्रस्तावना में लिखा शब्द हमारे संविधान के सदस्य चाहते क्या थे, इसका उल्लेख भी मिलता है।